नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में मैं 10 ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स दिखाने वाला हूं, जो वर्ल्ड कप की मैच है श्रीलंका वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं मैं मैच को हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो कोई बात नहीं, नीचे भी क्रिएट टीम का ऑप्शन मिलता है और माय टीम पर जाके भी आप क्रिएट टीम कर सकते हैं। और यहाँ पे जाके आ, मतलब ज़्यादा टीमें बनानी हो तो यहाँ पे जाके थोड़ा आसान हो जाता है, मल्टीपल टीम बनानी तो आसान हो जाता है। और देख सकते हैं मैं ऑलरेडी वहाँ पे 10 टीम्स बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं सभी टीमें आपको प्रीव्यू करके दिखाऊंगा किस किस को ले सकते हैं, किस किस को नहीं लेना, और कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे बनाना वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए बिना किसी देर के वीडियो को शुरू करने से पहले फिर से एक बार रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगा कि अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले, ताकि ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस को के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक आ सके और आप अच्छे से अर्निंग कर सके। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। My team पर करते हैं क्लिक, पहली टीम देख लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहली टीम की बात करूँ तो यहाँ पर डी कॉक, कुशल मेंडिस और हेनरिक क्लासेन, तीनों की तीनों बेस्ट कीपर है। इसमें से किसको ले किसको ना ले काफ़ी मुश्किल फैसला था, पर पहली ही टीम में मैं तीनों को साथ में लेने जा रहा हूँ, जो कि काफ़ी बढ़िया हो सकता है। टी बहुमा काफ़ी बढ़िया फॉर्म में है, वैंडर दुसेन अच्छे प्लेयर है, सी असलंका भी अच्छे प्लेयर है, तो इन तीनों को बैट्समैन को मैं साथ में ले रहा हूँ। इसके बाद of course D D Silva, Markram, D Wililange जो उन्होंने Asia Cup में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, और मार्को जॉनसन, इन्होंने भी लास्ट मेरे ख्याल से प्रैक्टिस मैच में भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया था। और चार ऑलराउंडर हो चुके हैं, तो इसी वजह से मेरे पास एक ही ऑप्शन बचा है, तो मैं एल कुमारा को यहाँ पर लेना चाहूँगा, बाकी किसी और गेंदबाज को यहाँ पर नहीं लेना चाहूँगा। फिर भी अगर आप यहाँ पर चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। यहाँ पर कुशल मेंडिस को इस टीम का कैप्टन बनाऊंगा, क्योंकि मुझे लगता है ये प्ले बंदा काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और कंसिस्टेंस भी कर रख खेलता है, तो इसीलिए यहाँ पर इनको कैप्टन, तो वही मार्करम को वाइस कैप्टन इसीलिए बना रहा हूँ क्योंकि ये बैटिंग तो अच्छी कर ही लेंगे, साथ ही साथ इनको कुछ ओवर्स भी मिल जाते हैं डालने के लिए, जहाँ पर अगर ये विकेट चटका लेते हैं तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। तो चलिए काफ़ी बढ़िया टीम है। ऑफकोर्स आपको मुझे लगता है कि यहाँ पर चाहे ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए यूज करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। फिर भी आप सोच समझ के यूज कीजिएगा। चलिए इस टीम को क्लोज करते हैं। दूसरी टीम हमें देख लेनी है।
थोड़ा अटपटा सा फैसला कहेंगे, लेकिन मैं यहाँ पर सिर्फ हेनरिक क्लासेन को ले रहा हूँ, डिकॉक और कुशल मेंडिस दोनों को ड्रॉप कर रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों हर टीम में हम तीनों को साथ में लेंगे और अगर कुछ नहीं भी चल जाते तो हमें मतलब फ़ायदा हो, इसीलिए मैंने ऐसा किया है। समर विक्रमा ने भी Asia Cup में अच्छा किया था। R van der Dussen, David Miller, C S Lanka, P Nissanka, मतलब पांच बल्लेबाज इस टीम में ले रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि हर टीम आपको कुछ ना कुछ चेंज करके ही लगानी होगी, तभी आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, इसके अलावा आप ग्रैंड लीग नहीं जीत सकते। मरक्रम, डी वेलंगे और मार्को एंसन, तीन ही ऑलराउंडर इस बार रखूंगा मैं। और साथ ही साथ यहाँ पर कगिसो रबाडा और महेश तीक्षणा, मतलब दो गेंदबाजों के ऑप्शन मेरे पास हो गए हैं, जिसके वजह से, क्योंकि मैंने यहाँ पे एक ऑलराउंडर कम लिया है और मैंने कुछ मतलब कीपर भी कम ली है, लेकिन थोड़ा रिस्की ज़रूर कहूँगा क्योंकि डिकॉक और कुशल मेंडिस इनको बाहर रखना थोड़ा काफ़ी मतलब कठिन फैसला था, लेकिन करना पड़ने वाला है आपको कहीं ना कहीं। दोस्तों हेनरिक क्लासेन ज़बरदस्त फॉर्म में बाद आ, मतलब लेट आ रहे पर फिर भी ज़बरदस्त सेटिंग है इनके पास और काफ़ी ज़्यादा रन बरसा रहे और चौके छक्के भी लगा रहे, तो इसीलिए मैं इनको पहले प्रेफर दे रहा हूँ। फिर भी मैं कुछ ना कुछ आगे भी चेंज करने वाला हूँ, तो इस टीम को मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे लगता है कि कुशल मेंडिस और डिकॉक को ड्रॉप करना थोड़ा ज़्यादा रिस्की है, लेकिन फिर भी हमें कहीं ना कहीं करना पड़ेगा ताकि हम ग्रैंड लीग जीत सके, और इसीलिए मैं इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए नहीं। इस टीम को क्लोज करते हैं। तीसरी टीम हमें देखनी है। तीसरी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर देखिए मैंने क्विंटन डिकॉक को इस टीम में रखा है। जी हाँ दोस्तों, क्लासेन को भी ड्रॉप कर दिया है और कुशल मेंडिस को भी ड्रॉप कर दिया है। उसके बाद van der Dussen, Samarawickrama, C S Lanka, P Nissanka, इसके अलावा चार बल्लेबाज है और इसके अलावा मेरे पास तीन ऑलराउंडर फिर से रहेंगे। यहाँ पर मार्करम, सी करुणारत्ने को अभी तक नहीं लिया था, उनको ले लूँगा, डी वेलंगा के वेलंगे को भी लूँगा। तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर वापस मेरे पास हो चुके हैं, लेकिन मैंने फिर भी यहाँ पर चेंज किया, तीन नहीं माफ किया, मार्को एंसन भी मेरे पास फिर से रहेंगे। चार ऑलराउंडर मेरे पास है फिर से और काफ़ी बेहतरीन ऑलराउंडर्स है सभी सभी। अब बात करें गेंदबाजी के तो कगिसो रबाडा की जगह पे लुंगी इंगिडी को लूँगा, क्योंकि इनको भी काफ़ी विकेटें मिलती रहती है और महेश तीक्षणा भी काफ़ी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, तो विकेटें ये भी निकाल सकते हैं, तो इसलिए इनको भी मैंने इस टीम में ले लिया है। चलिए अब बात करते हैं तीसरे क्या मैं टीम के कैप्टन की, तो वैन डर दुसेन और समर विक्रमा को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, दोनों काफ़ी अच्छे प्लेयर है मेरे ख्याल से, तो वनडे में तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया खेल सकते हैं।
तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। उल्टा करना चाहे तो आप ज़रूर कर सकते हैं, समर विक्रमा को कैप्टन और are van der Dussen को वाइस कैप्टन भी आप बना सकते हैं। चलिए दोस्तों, काफ़ी अलग टीम है तो इसे भी मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा। फिर भी अगर आपको लगता है कि स्मॉल लीग के लिए भी अच्छी है तो आप ज़रूर सजेस्ट कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि मैंने यहाँ पर क्लासेन और कुशल मेंडिस दोनों को टॉप किया तो थोड़ा रिस्की लग रहा है, तो इसीलिए मैं सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए सजेस्ट कर रहा हूँ। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और चौथी टीम हमें देख लेनी है, जहाँ पे मैंने अब जाके सिर्फ और सिर्फ कुशल मेंडिस को लिया। जी हाँ दोस्तों, पहली टीम में मैंने आपको तीनों कीपर लेके दिखा दिए, जब मतलब अगर तीनों अच्छे खेलते हैं तो वो टीम आपकी हंड्रेड परसेंट जीतेगी। एक टीम में डिकॉक को लेके दिखा दिया, अगर वो अकेले खेलते हैं तो वो टीम आपको जिता देगी। कुशल मेंडिस को एक टीम में लेके दिखा रहा हूँ, वो टीम अगर मतलब वो अगर अच्छा अकेले अकेले अच्छा करता है तो वो आपको जिता देंगे। और उसके बाद क्लासेन को भी मैंने एक जगह पे एक अकेले को लेके दिखा दिया, वो भी टीम अगर अच्छी चलती है तो वो आपको जिता देंगे। तो इस बार कुशल मेंडिस के साथ साथ टी बहुमा, फिर से वैंडर दुसेन, सी असलंका और पी निशांका, चार बल्लेबाज मेरे पास फिर से अच्छे खासे ऑप्शन है। इसके बाद चलते हैं तो यहाँ पे मेरे पास बेस्ट ऑलराउंडर्स फिर से आ गए हैं, Markram, C Karunaratne, Wellage, Marco Jansen. जी हाँ दोस्तों, इन चारों को मतलब साथ में रखना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। फिर से गेंदबाजी में मैंने चेंजेस किया, टी शमशी और यहाँ पर पथिराना को भी मैंने अभी तक नहीं लिया था, तो इन दोनों को अभी तक नहीं लिया था, तो इन दोनों को साथ में ले लूँगा। हाँ, मुझे थोड़ा शमशी का खेलना थोड़ा मुश्किल लग रहा है, केशव महाराज और शमशी में से मुझे लगता है शमशी को ज़्यादा प्रेफरेंस मिल सकता है, तो इसीलिए मैंने इनको लिया है। अगर केशव महाराज खेलते तो आप उनकी जगह पे केशव महाराज को ले लीजिएगा। यहाँ पर बात करते कैप्टन की, तो वेलांगे को कैप्टन बना रहा हूँ, बहुमा को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, क्योंकि मुझे लगता है वेलांगे ने जिस तरह से Asia Cup में ज़बरदस्त बैटिंग की, बॉलिंग की थी, मतलब ऑलराउंड परफॉर्मेंस किया था, उसी तरह से भारत में भी मतलब उसी तरह के पिचेस रहते हैं, तो यहाँ पे भी ये सक्सेस हो सकते हैं, तो इसीलिए मैंने इनको यहाँ पर कैप्टन बनाया और बहुमा को वाइस कैप्टन बनाया। फिर भी अगर आपको लगता है उल्टा करना चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, या फिर आप अगर आपको लगता है कैप्टन या वाइस कैप्टन में से किसी को भी चेंज करना चाहिए तो वो भी आप कर सकते हैं, लेकिन मैं फिलहाल इसी तरह से रखूंगा। और इस टीम को भी आपको सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए ही सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा। पहली टीम मैंने तीनों मतलब लीगों के लिए सजेस्ट की थी, ग्रैंड लीग हो, स्मॉल लीग हो, बड़ी लीग हो, किसी भी लीग के लिए, लेकिन बाकी की तीन अभी टीम की टीमें मैं सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट कर रहा हूँ। इस टीम को क्लोज करते हैं, पांचवी टीम देख लेनी हमें।
पांचवें टीम की बात करूँ तो और अब यहाँ पे मैं चेंज कर रहा हूँ, कुशल मेंडिस और हेनरिक क्लासेन दोनों को साथ में ले रहा हूँ, क्योंकि डिकॉक को यहाँ पर मैंने ड्रॉप किया है, थोड़ा और अलग करने जा रहा हूँ दोस्तों, लेकिन उसका भी फ़ायदा आपको हो सकता है। डेविड मिलर, डी शनाका, शनाका को अभी तक नहीं लिया था कहीं पे भी, उनको ले लूँगा, टी बहुमा को और समर विक्रमा को। जी हाँ दोस्तों, समर विक्रमा भी काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है, इसीलिए मैं इनको ले रहा हूँ। हाँ, अगर ड्रॉप होते हैं तो आपको चेंज करना पड़ने वाला है। तो ऑलराउंडर में डी डी सिल्वा है, मरक्रम है, वेलंगे, मार्को एंसन है, तो यहाँ पे भी एक चेंज मैंने कर लिया है, जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं। यहाँ पर सी करुणारत्ने को मैंने ड्रॉप कर दिया है और अब यहाँ पर डी डी सिल्वा को लिया है। बड़ा <coughs> माफ कीजिएगा दोस्तों, रबाडा को ही गेंदबाजी में मैं रखने वाला हूँ, बाकी किसी और को नहीं रखूँगा,
क्योंकि रबाडा काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाज है, तो इसीलिए मुझे लगता है इनको रखना फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। चलिए बात कर लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन के। तो हेनरिक क्लासेन को कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, डी डी सिल्वा को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। यहाँ पर हेनरिक क्लासेन काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में है, लेकिन थोड़ा लेट आते हैं तो ये भी सोचना ज़रूरी है, पर उनको कुछ ही भी गेंद मिल जाती है तो काफ़ी ज़बरदस्त हिटिंग कर सकते हैं, तो इसीलिए इनको लेना फ़ायदेमंद साबित, मतलब इनको कैप्टन बनाना फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। हाँ, डी डी सिल्वा को मैंने थोड़ा अलग सोच के बनाया है, हो अब शायद किसी ने ही भी इनको कुछ भी कैप्टन या वाइस कैप्टन ज़्यादा नहीं बनाया है, और अगर सच में अच्छा परफॉर्म करते तो आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बनाया है। फिर भी अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रीफर करें, स्मॉल लीग के लिए भी करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन फिर से ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा मैं। तो चलिए इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं और अब हमें छठी टीम देख लेनी है। छठी टीम में फिर से यहाँ पर देख सकते हैं मैंने क्लासेन को ड्रॉप करके डिकॉक और कुशल मेंडिस को इस टीम में शामिल कर लिया है, क्योंकि आ, हर वो कॉम्बिनेशन मैं आपको देना चाहता हूँ जिससे आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, आपको जीत मिल सके और आप अच्छे से अर्निंग कर सके। उसके बाद वैंडर दुसेन, पी निशांका ही मेरे पास ऑल बल्लेबाजी में रहने वाले हैं दोस्तों। इसका रीज़न आगे दिख रहा है आपको, डी डी सिल्वा, मरक्रम और सी करुणारत्ने को मैंने वापस ले लिया है। आ, मतलब दो बल्लेबाज और तीन ऑलराउंडर अब इस बार मैंने लिए, लेकिन इसका फ़ायदा अभी गेंदबाजी में हमें होने वाला है। केशव महाराज को मैंने ले लिया है, लुंगी इंगिडी को लिया है, उसके बाद कुमारा को भी ले लिया है और पथिराना को भी यहाँ पर मैंने ले लिया है। मतलब मेरे पास सभी वो ऑप्शन है गेंदबाजी में या आपको बल्लेबाजी में सभी ऑप्शन है जो आपको अच्छा खासा करा के दे सकते हैं।
इसीलिए मैंने ऐसी टीम बनाई है। हाँ, फिर से कहूँ, अगर केशव महाराज और शमशी में से जो खेलता है तो आप उनको टीम में ले लीजिएगा। मतलब अभी केशव महाराज को लिया तो उनको नहीं लेते तो शमशी को लेंगे तो उनको ले लीजिएगा। यहाँ पर कैप्टन की बात करूँ तो पी निशांका को भी कैप्टन बनाया, काफ़ी कम लोगों ने बनाया होगा, तो इसका फ़ायदा आपको उठाना है और इनको कैप्टन बनाना है। अगर अच्छा कर जाते तो ग्रैंड लीग आपकी, नहीं तो थोड़ा नुकसान भी हो सकता है। लुंगी इंगिडी को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ क्योंकि इनको भी विकेटें मिलती रहती है, दो तीन कम से कम विकेट मिल ही जाती है इनको, तो इसलिए इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। फिर भी अगर आप दोनों चेंज करना चाहें कैप्टन और वाइस कैप्टन तो कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं इसी तरह से टीम रखूँगा। ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करनी ही नहीं करनी मैं आप पर छोड़ता हूँ, क्योंकि आ, मुझे नहीं लगता कि स्मॉल लीग के लिए भी इतनी बुरी टीम है, लेकिन प्रीफर कीजिएगा कि ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए ज़रूर लगाए। चलिए दोस्तों, इस टीम को भी क्लोज करते हैं। सातवीं टीम हमें देखनी है। अब सातवीं और टीम में मैंने फिर से डिकॉक और क्लासेन को दोनों को ले लिया है। मतलब दोस्तों सभी ऑप्शन आपको दिखा दे रहा हूँ मैं कि क्या कर सकते हैं आप। T Bavuma, Samarawickrama, C S Lanka, P Nissanka, चार मेरे पास फिर से बैट्समैन है, आ, क्योंकि काफ़ी बढ़िया बैट्समैन है तो सभी को ले लिया है। उसके बाद दो ही ऑलराउंडर लूँगा, मरक्रम और डी वेलांगी, इसके अलावा किसी और को नहीं लूँगा क्योंकि मुझे गेंदबाजी भी कमज़ोर नहीं करनी है इस टीम की। यहाँ पर लुंगी इंगिडी के साथ साथ रबाडा और महेश तीक्षणा को भी मैंने इस टीम में लिया है क्योंकि ये तीनों अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो तीनों को साथ में लेना भी काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो कुल मिला के अच्छी खासी टीम है। मैं यहाँ पर बहुमा को कैप्टन बनाने जा रहा हूँ क्योंकि बहुमा भी अभी अच्छे फॉर्म में लग रहे हैं और पी निशांका को इनके साथ वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। काफ़ी बढ़िया है दोस्तों दोनों और अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं और साथ ही साथ टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं तो यह इसका भी फ़ायदा हमें मिल सकता है। तो ऑफकोर्स ये भी टीम ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए ज़रूर सजेस्ट करूँगा। स्मॉल लीग के लिए फिर से कहूँगा यूज़ करनी ही नहीं करनी मैं आप पर छोड़ता हूँ, क्योंकि आ, ये भी यहाँ पर भी मैंने आ, कुशल मेंडिस को ड्रॉप किया है, तो ये भी सोच समझ के आप ग्रैंड लीग बड़ी लीग तो ज़रूर लगाएगा, स्मॉल लीग सोच समझ के लगाइएगा। इस टीम को भी क्लोज करते हैं। आठवीं टीम हमें देख लेनी है दोस्तों। अब आठवीं टीम पर चलते हैं तो फिर से आखिरकार मैंने डिकॉक, कुशल मेंडिस, हेनरिक क्लासेन तीनों को फिर से साथ में ले ही लिया है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों इनमें से किसी एक को भी ड्रॉप करना थोड़ा ज़्यादा रिस्की साबित हो सकता है, तो फिर भी मैं आपको हर एक ऑप्शन दे रहा हूँ जो कि आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं। फिर से David Miller, D Shanaka, T Bavuma, Asalanka, चार बैट्समैन है देख सकते हैं आप मेरे पास। और इसके बाद D de Silva, Markram, Marco Jansen, तीन ऑलराउंडर है और पाथिराना को मैं अकेले गेंदबाजी में लेने वाला हूँ। ये भी टीम थोड़ी अलग और हटके है, ऑफकोर्स थोड़ी रिस्की फिर से कहूँगा, ऐसा नहीं कि रिस्की नहीं है, ये भी रिस्की है, तो ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए ज़रूर यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं वैसे, पर थोड़ा रिस्की है तो सोच समझ के यूज़ कीजिएगा स्क्रिप्ट। लेकिन वैसे ये टीम स्मॉल लीग के लिए भी अच्छी लग रही है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करूँ तो यहाँ पर डिकॉक को मैंने अभी तक कहीं पे कैप्टन और वाइस कैप्टन नहीं बनाया, और डिकॉक खेल में हो और उनको कैप्टन और वाइस कैप्टन न बना जाए ऐसा होना थोड़ा मुश्किल है, तो इसीलिए इनको कैप्टन और साथ ही साथ सी असलंका को भी मैंने शायद कहीं पे कुछ नहीं बनाया, तो इसको इनको यहाँ पर वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, जो कि काफ़ी अच्छे हैं और दोनों के दोनों बेस्ट है। उल्टा करना चाहे तो आप ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है इसी तरह से रखना ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। चलिए दोस्तों इस टीम को क्लोज करते हैं। नौवीं टीम हमें देख लेनी है। नौवीं टीम की बात करूँ तो फिर से मैंने डिकॉक और कुशल मेंडिस को साथ में लिया है, क्लासन को ड्रॉप कर दिया है, क्योंकि दोस्तों हर सभी ऑप्शन हम देख रहे हैं। T Bavuma, van der Dussen, Samarawickrama, C Asalanka, चार बैट्समैन है मेरे पास फिर से। ऑलराउंडर्स में मरक्रम, वेलांगे, मार्को जॉनसन तीन ही ऑलराउंडर है जो बेस्ट ऑलराउंडर्स है, तीनों को साथ में ले लिया है। और गेंदबाजी की बात करूँ तो मैंने तीन ऑलराउंडर लिए, जिसकी वजह से टी शमशी और महेश तीक्षणा दोनों मेरे पास अब रहने वाले हैं, जिसका हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। फिर से बता दूं दोस्तों, अगर यहाँ पे मैंने जहाँ पे टी शमशी को लिया है, अगर केशव महाराज प्लेइंग इलेवन में रहते और शमशी नहीं रहते तो केशव महाराज को ले लीजिएगा, और जहाँ पे केशव महाराज प्लेइंग इलेवन में मतलब नहीं रहते और शमशी रहते, मैंने जहाँ पे केशव महाराज को लिया वहाँ पे शमशी को ले लीजिएगा, उल्टा कर दीजिएगा। अगर दोनों खेलते तो आपको एज it is team में रखना है, कोई ज़रूरत नहीं रहेगी चेंजेस करने की। यहाँ पर कैप्टन की बात करूँ तो देख सकते हैं मार्को यानसन को कैप्टन, महेश तीक्षणा को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। मार्को यानसन एक ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, इसीलिए इनको कैप्टन बना रहा हूँ। और अगर आप उल्टा करना चाहें तो कर सकते हैं, क्योंकि भारतीय पिचों पर मैचेस है तो महेश तीक्षणा का मतलब गेंदबाजी ज़्यादा अच्छी चल सकती है, तो फिर से आप कहूँ उल्टा करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, ग्रैंड लीग के लिए और बड़ी लीग के लिए तो हर टीम अच्छी है, ये भी टीम अच्छी है, ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। स्मॉल लीग के लिए यूज़ करनी है नहीं करनी मैं आप पर छोड़ता हूँ, क्योंकि यहाँ पर भी मैंने हेनरिक क्लासन को ड्रॉप किया, तो आप सोच समझ के यूज़ कीजिएगा। चलिए ये भी टीम हो चुकी है, इसे भी क्लोज कर लेते हैं और दसवीं और फाइनल आखिरी टीम हमें देख लेनी है जो किस तरह से मैंने बनाई है। यहाँ पर फिर से डिकॉक, मेंडिस, क्लासेन तीनों को मैंने साथ में ले लिया है, जो कि काफ़ी फ़ायदेमंद है। टी बावुमा, असलंका और पी निशांका तीन ही बल्लेबाज रहने वाले मेरे पास, और ऑलराउंडर्स में डिसिल्वा, मरक्रम और वेलांगे तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर है मेरे पास, जो कि काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। फिर से गेंदबाजी में केशव महाराज के साथ साथ मैं यहाँ पे कुमारा को ले रहा हूँ, मतलब यहाँ पे भी हमारे पास दो अच्छे गेंदबाज आ चुके हैं जो कि क्वालिटी गेंदबाज मैं ज़रूर कहूँगा, तो इसलिए इन सबको मैंने एक साथ लिया है जो कि काफ़ी बढ़िया टीम बन गई है। और सी असलंका को अभी तक कहीं पे कैप्टन नहीं बनाया था, तो इनको कैप्टन बना लूँगा और वाइस कैप्टन केशव महाराज को बनाऊँगा, क्योंकि भारतीय पिचेस है तो यहाँ पर स्पिनिंग ट्रैक हो सकते हैं, तो केशव महाराज को भी विकेटें मिल सकती है, तो इसीलिए कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। सी असलंका अच्छे ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, तो इसीलिए कैप्टन बना रहा हूँ। फिर भी अगर आपको लगता है उल्टा करना चाहे तो आप ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन मैं इसी तरह से रखूँगा। ऑफकोर्स ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है, आप ज़रूर यूज़ कर सकते हैं दोनों तीनों लीगों के लिए, तो आप ट्राई ज़रूर कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, काफ़ी बढ़िया टीम है हम मैंने आई होप आपको दी है और आपको सबको ज़रूर पसंद आएगी, और आप ज़रूर मेरे वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट्स कर देंगे। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, और साथ ही साथ टेलीग्राम को ज्वाइन करना ना भूले। बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर लीजिए। टेलीग्राम पे मैं आपको और कुछ टीमों के स्क्रीनशॉट शेयर कर सकता हूँ, या फिर क्या चेंजेस है, मतलब किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह पे किसको लिया गया है, ये भी मैं आपको वहाँ पे बता सकता हूँ। तो इसीलिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। चलिए दोस्तों, अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू और गुड बाय।